साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए MPPSC 2020 और 2021 की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण टॉपिक है आपका यूनिट टू का मध्यप्रदेश एवं भारतीय इतिहास। तो मध्यप्रदेश के इतिहास के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, भारतीय इतिहास के प्रश्न पूछे जाएंगे और हर एक प्रश्न के बारे में आपको डिटेल में जानकारी दी जाएगी, जिससे अगर कितनी भी गहराई से कितना भी डीपली प्रश्न आपसे पूछा जाए आप बड़ी आसानी से उसका आंसर दे सकते हैं। और इस समय आपके पास समय है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को शार्प करें, जितनी आपकी तैयारी हो चुकी है उस तैयारी को रिवाइज करते रहें और अपनी तैयारी को पक्की और मजबूत करते रहें। देखिए, लोग कह रहे हैं कि सर एग्जाम डेट बढ़ गई है तो कंपटीशन भी बढ़ जाएगा, पर मेरा मानना है कि कंपटीशन कम हो जाएगा। क्यों? साठ प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो इस समय बिल्कुल भी तैयारी नहीं कर रहे हैं, जिनकी अच्छी खासी तैयारी थी प्री की, लेकिन अब वो शांति से बैठ गए हैं ये सोच करके कि हमारी तो तैयारी है। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आपने प्रैक्टिस नहीं की तो कितनी भी अच्छी आपकी तैयारी हो, जब एग्जाम के लिए एक महीना रह जाएगा ना तो सारी चीज़ें आपको फिर से नई लगने लगेंगी और उस समय आप परेशान हो जाएंगे, घबरा जाएंगे, ठीक है। इसीलिए कुछ ना करें तो कम से कम प्रैक्टिस तो करते ही रहें, ठीक है। और प्रैक्टिस के लिए सारा मटेरियल जो होता है हर एक यूनिट का जो प्रैक्टिस सेट वो हम आपके लिए डेली लेकर के आते ही हैं। जैसा कि आपको पता है, कल हम कंप्यूटर के लिए लेकर के आए थे, परसों भारतीय राज्य व्यवस्था लेकर के आए थे और आज हम आपके लिए भारतीय एवं मध्यप्रदेश का इतिहास लेकर के आ गए हैं। तो चलिए देखते हैं कितनी तैयारी है आपकी भारतीय एवं मध्यप्रदेश के इतिहास के बारे में। साथ ही साथ में आपको करना क्या है, तो एक कॉपी और एक पेन लेना है, एक से लेकर के दस तक नंबर डालने हैं और जो भी आपका आंसर सही निकल रहा है उसके लिए आपको एक नंबर देना है और गलत आंसर के लिए जीरो नंबर देना है और जितने भी आपको एक्स्ट्रा फैक्ट यहाँ पर मिलते हैं उनको उसी प्रश्न के सामने लिख लेना है। इस तरह से आपकी तैयारी मजबूत होती चलेगी और आप दूसरों से आगे बढ़ते चलेंगे। ये एक स्ट्रेटजी होती है टॉपर्स की, टॉप करने वाली स्ट्रेटजी होती है। जब लोग शांति से बैठ करके इंतजार कर रहे होते हैं तब टॉपर्स जो होता है वो अपनी तैयारी में लगा रहता है, वो प्रैक्टिस करता रहता है। तो चलिए पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। देखिए, निम्नलिखित इमारतों में से कौन सी इमारत शान फतेहपुर के नाम से जानी जाती है? ऑप्शन ए है बुलंद दरवाजा, ऑप्शन बी है तुर्की सुल्ताना का महल, ऑप्शन सी है जामा मस्जिद या फिर ऑप्शन नंबर डी है शहजादी अंबर का महल। तो बताइए कौन सी ऐसी इमारत है जो शान ए फतेहपुर के नाम से जानी जाती है? चलिए आंसर देखते हैं। देखिए सही आंसर सी यानी कि जामा मस्जिद जो है वो शान ए फतेहपुर के नाम से जानी जाती है। आइए इस प्रश्न के बारे में आपको डिटेल में कुछ जानकारी देते हैं। तो देखिए, सम्राट अकबर द्वारा बसाया गया शहर फतेहपुर सीकरी, जिसे सिटी ऑफ विक्ट्री भी कहते हैं। अब ये जो आपको नया फैक्ट मिला है सिटी ऑफ विक्ट्री, इसको आप प्रश्न नंबर एक के सामने ही नोट डाउन कर लेंगी। तो सिटी ऑफ विक्ट्री किसे कहते हैं? तो फतेहपुर को ही सिटी ऑफ विक्ट्री भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, इसे वर्ष उन्नीस सौ छियासी में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल किया गया। उत्तर प्रदेश में स्थित फतेहपुर सीकरी पंद्रह सौ इकहत्तर से लेकर के पंद्रह सौ पिचासी तक मुगल साम्राज्य की राजधानी रहा था। यहीं पर स्थित जो जामा मस्जिद है उसे शान ए फतेहपुर या फिर शान ए सीकरी के नाम से जाना जाता है। यानी कि फतेहपुर सीकरी की शान जो है वो कौन है? जामा मस्जिद है। इसे शान ए फतेहपुर या फिर शान ए सीकरी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर दो की ओर चलते हैं। देखिए, जजिया किसके शासनकाल में पुनः लगाया गया? जैसा कि आपको पता है जजिया कर पहले हुआ करता था, जिसे मुगल सम्राट अकबर ने समाप्त कर दिया था, लेकिन दोबारा किस मतलब किस मुगल सम्राट ने फिर से जजिया कर को लगा दिया था? चलिए देखते हैं। ऑप्शन ए है अकबर, ऑप्शन बी है औरंगजेब, ऑप्शन सी है जहांगीर, या फिर ऑप्शन नंबर डी है हुमायूं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर भी यानी कि औरंगजेब ने जजिया कर को दोबारा लगा दिया था। आइए इस कर के बारे में आपको कुछ जानकारी देते हैं। तो देखिए, अकबर महान ने अपने साम्राज्य को जजिया कर से मुक्ति दे दी थी, किंतु औरंगजेब ने जजिया कर को सोलह में पुनः पुनर्जीवित कर दिया। अब जजिया क्या हुआ करता था, तो एक प्रकार का धार्मिक कर हुआ करता था, यानी कि अगर हिंदुओं को कहीं पर यात्रा करने जाना है, धार्मिक यात्रा पर जाना है, तो उन्हें एक प्रकार का कर देना पड़ता था, जिसे जजिया कर कहा जाता था। अकबर ने समाप्त कर दिया था और औरंगजेब ने सोलह सौ उन्यासी में पुनः इसको पुनर्जीवित कर दिया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर तीन की ओर चलते हैं। तो ये mp history का प्रश्न है, कौन सी नदी वेत्रावती के नाम से भी जानी जाती है? ऑप्शन ए है बेतवा, ऑप्शन बी है चंबल, ऑप्शन सी है सोन, या फिर ऑप्शन नंबर डी है ताप्ती। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि बेतवा को बेत्रावती नदी के नाम से भी जाना जाता है। चलिए आपको इस प्रश्न के बारे में कुछ जानकारी देते हैं, आइए देखते हैं। देखिए, बेतवा नदी प्राचीन नदियों में से एक मानी जाती है, इसे वेत्रवती के नाम से भी जाना जाता है। अब देखिए, बेतवा यमुना की सहायक नदी है, पहला प्रश्न यहाँ से क्लियर होता है। यह प्रदेश के रायसेन जिले से निकल करके उत्तर पूर्वी दिशा में बहती है। तो ये तो बात हो गई आपकी बेतवा की। अब देखिए, दो प्रश्न यहाँ पर बार बार पूछे जाते हैं, चंबल का पुराना नाम पूछा जाता है और ताप्ती का पुराना नाम पूछा जाता है। तो देखिए, चंबल को चर्मावती कहते हैं और ताप्ती को सूर्यपुत्री कहते हैं। ठीक है, तो ये दोनों प्रश्न भी आपके साथ ही साथ में क्लियर हो गए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर चार की ओर चलते हैं। देखिए प्रश्न नंबर चार, पहाड़ी school, Rajput school, Mughal school, Kangra school किस कला की विभिन्न शैलियों को दर्शाते हैं? तो ये जो चार प्रकार के स्कूल हैं वो किस कला की शैलियों को दर्शाते हैं? ऑप्शन ए है शिल्पकला, ऑप्शन बी है चित्रकला, ऑप्शन सी है नृत्य कला, या फिर ऑप्शन नंबर डी है संगीत। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर भी यानी कि चित्रकला के लिए ये चारों स्कूल जो है वो फेमस हैं। आइए आपको जानकारी देते हैं। तो देखिए, पहाड़ी school, Rajput school, Mughal school और कांगड़ा स्कूल मध्यकालीन चित्रकला की विभिन्न शैलियां हैं। ये एक प्रकार की चित्रकला की शैलियां हैं। ठीक है, अब देखिए, उत्तर पश्चिमी हिमालय क्षेत्र के विभिन्न पहाड़ी राज्यों में की जाने वाली चित्रकला को सामान्यतः पहाड़ी चित्रकला कहते हैं। तो कौन-कौन से राज्य इसमें आ जाएंगे? जैसे कि यहाँ पर बात की जा रही है उत्तर पश्चिमी हिमालय, तो इसके अंतर्गत आपका हिमाचल प्रदेश आ जाएगा, जम्मू कश्मीर आ जाएगा और उत्तराखंड क्षेत्र आ जाएगा। ठीक है, जो गढ़वाल क्षेत्र होता है उत्तराखंड का वो इसके अंतर्गत आ जाएगा। तो ये एक प्रकार की जो है वो चित्रकारी की शैलियाँ हैं, पहाड़ी school, Rajput school, Mughal school और कांगड़ा स्कूल। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर पाँच आपके सामने आ रहा है। देखिए, भारतीय गौरव का अंतिम सूर्य, यह वाक्य किसके लिए प्रयुक्त किया गया है? ऑप्शन ए है शिवाजी, ऑप्शन बी है पृथ्वीराज, ऑप्शन सी है राणा प्रताप, या फिर ऑप्शन नंबर डी है हेमू। चलिए देखते हैं, यूपीपीसीएस में यह प्रश्न आया हुआ है, तो यूपीपीसीएस के आंसर की के अनुसार हमको आंसर लगाना है कि क्या माना है यूपीपीसीएस ने। देखिए, सही आंसर डी यानी कि हेमू को भारतीय गौरव का अंतिम सूर्य कहा जाता है। चलिए हेमू के बारे में आपको कुछ जानकारी देते हैं। देखिए, तो भारत के महान योद्धा एवं दिल्ली के अंतिम हिंदू सम्राट हेमू ने अफगानों तथा मुगलों के विरुद्ध 22 युद्धों में विजय प्राप्त की थी। हेमू ने विक्रमादित्य की उपाधि भी धारण की थी और दिल्ली के अंतिम यशस्वी हिंदू सम्राट के रूप में उन्हें ही भारतीय गौरव का अंतिम सूर्य भी कहा जाता है। तो हेमू को भारतीय गौरव का अंतिम सूर्य कहा जाता है और यही आंसर यूपीपीसीएस ने माना भी है। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर छह की ओर चलते हैं। जितने भी नंबर आपके आ रहे हैं उस नंबर को आपको कमेंट बॉक्स में लास्ट में कमेंट करना है। ठीक है, प्रश्न नंबर छह, मांडू किस तरह की वास्तुशैली का वास्तुशैली का साक्षी है? ठीक है, तो किस तरह की वास्तुशैली मांडू में देखी जाती है, आइए देखते हैं। ऑप्शन, अरे इसका तो आंसर दिख गया भाई, लेकिन आप अपने हिसाब से, मतलब आपको आता था कि नहीं आता था उस हिसाब से लगाइएगा। ऑप्शन है ईरानी वास्तुकला, ऑप्शन बी है तुर्की वास्तुकला, ऑप्शन सी है पर्शियन वास्तुकला, या फिर ऑप्शन नंबर डी है अफगानी वास्तुकला। सही आंसर है इसका डी, यानी कि अफगानी वास्तुकला का वास्तुकला का जो है वो साक्षी है मांडू। देखिए मांडू की बात कर लेते हैं तो मांडू धार जिले में स्थित एक प्राचीन शहर है। यह भारत के पश्चिमी मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में स्थित है। ठीक है, यहाँ पर सर्वाधिक भवन अफगानी शैली से बने हुए हैं, जिनमें रूपमती रूपमती मंडप, बाज बहादुर महल, दरिया खां का मकबरा, जहाज महल आदि जो है वो इसके अंतर्गत आते हैं। अब देखिए होशंग शाह का मकबरा के बारे में आपने सुना होगा, तो होशंग शाह का जो मकबरा है वो संगमरमर का बना हुआ है और अफगानी वास्तुकला का जो है खूबसूरत झलक यहाँ पर दिखाई देती है, किसमें, होशंग शाह के मकबरे में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर सात आपके सामने आ रहा है। देखिए रिंग फेंस की नीति का संबंध इनमें से किस गवर्नर जनरल से है? देखिए जब आधुनिक भारत स्टार्ट होता है तो शुरुआती में गवर्नर जनरल के बारे में बताया जाता है। ठीक है, तो लोग कम इंटरेस्ट के साथ में पढ़ते हैं, लेकिन आपको बता दें यहाँ से प्रश्न बनते ही बनते हैं, एक या दो प्रश्न जो है वो आधुनिक इतिहास के शुरुआत से जरूर बनता है। तो रिंग फेंस की नीति का संबंध इनमें से किस गवर्नर जनरल से है, पूरी जानकारी आपको देंगे कि ये रिंग फेंस की नीति क्या होती थी। देखिए Option A Henry Lawrence, option B है वॉरेन हेस्टिंग्स, ऑप्शन सी है लॉर्ड क्लाइव, या फिर ऑप्शन नंबर डी है लॉर्ड माउंटबेटन। चलिए आंसर देखते हैं कि किससे संबंधित है रिंग ऑफ फेंस। सही आंसर बी यानी कि वॉरेन हेस्टिंग्स से संबंधित है यह नीति। अब ये रिंग फेंस की नीति क्या होती थी इसके बारे में भी आइए आपको जानकारी देते हैं। तो देखिए रिंग फेंस जिसे सुरक्षा प्रकोष्ठ भी कहा जाता है, यह नीति वॉरेन हेस्टिंग के दिमाग की उपज थी। वॉरेन हेस्टिंग ने मैसूर और मराठों के साथ ही अन्य भारतीय रियासतों के साथ बराबरी की पदवी प्राप्त करने की भावना से इस नीति को लागू किया था। देखिए इस समय कंपनी ने अपने राज्य के चारों ओर एक बफर स्टेट बनाने का प्रयास किया, जिसका उद्देश्य केवल अपने राज्य की रक्षा करना था, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि उसने अपने पड़ोसी राज्यों की सीमा की रक्षा की। देखिए ये तो टेक्निकल लैंग्वेज हो गई, हम आपको समझाते हैं आखिर ये कह क्या रहा है। तो देखिए देखिए मानिए ये है आपका बंगाल, ठीक है। अब यहाँ पर वॉरेन हेस्टिंग ने क्या किया, तो बंगाल के आसपास जितने भी राज्य थे उन सब की सेनाओं से ये कहा कि उन सब राजाओं से कहा कि हम आपकी जो है सीमाओं की रक्षा करेंगे और आप इसके बदले में हमें टैक्स दीजिए, हमारी सेना का खर्चा उठाइए। तो यहाँ के राजा भी खुश हो गए कि चलो अपन को फ्री में जो है यहाँ पर मिल रहा है अपनी रक्षा करने के लिए क्या दिक्कत है। लेकिन आप समझ रहे हैं वॉरेन हेस्टिंग्स के दिमाग की उपज क्या थी, वो अपने राज्य की सुरक्षा करना चाहता था, ठीक है। उसको डर किससे था, तो अफगानों और मराठों से डर था वॉरेन हेस्टिंग्स को। तो वो पहले क्या करता कि यहाँ के चारों जो भी चारों तरफ जितने भी राज्य हैं उन सब की रक्षा करेगा, तो अपने आप ही उसके राज्य की रक्षा भी हो जाएगी। और खर्चा कौन उठाएगा, ये चारों जो भी यहाँ इसके आसपास जितने भी राज्य हैं वो खर्चा उठाएंगे। तो इसी को क्या कहते थे, रिंग फेंस की नीति कहते थे, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 8। देखिए प्रश्न नंबर 8 है, किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में भारत में पहली जनगणना हुई थी? ऑप्शन ए है लॉर्ड डफरिन, ऑप्शन बी है लॉर्ड लिटन, ऑप्शन सी है लॉर्ड मेयो, या फिर ऑप्शन नंबर डी है लॉर्ड रिपन। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर सी यानी कि लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में भारत में पहली जनगणना हुई थी। कुछ सिंपल प्रश्न भी यहाँ से आ जाते हैं, देखिए। तो देखिए भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना लॉर्ड मेयो, अब लॉर्ड मेयो का कार्यकाल पूछ लिया जाता है तो अठारह सौ उनहत्तर से अठारह सौ बहत्तर तक इनका कार्यकाल है। तो अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में प्रारंभ हुई, किंतु लॉर्ड रिपन के काल में नियमित जनगणना अठारह सौ इक्यासी में प्रारंभ हुई, ठीक है। तो याद रखिएगा जनगणना की शुरुआत तो लॉर्ड मेयो के काल में अठारह सौ बहत्तर में हुई थी, लेकिन जो नियमित जनगणना है जो हर दस, दस वर्ष बाद की जाती है उसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी, तो अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के टाइम पर हुई थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। mp history का प्रश्न नंबर 9 आपके सामने आ रहा है, आइए देखते हैं। तो राजा छत्रसाल मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में राजा थे? ऑप्शन ए है महाकौशल, ऑप्शन बी है छत्तीसगढ़, ऑप्शन सी है बुंदेलखंड, या फिर देखिए आपको याद रखना है कि क्या पूछा जा रहा है, महाराजा छत्रसाल के बारे में पूछा जा रहा है, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर डी की बात करते हैं। ऑप्शन नंबर डी है शिवपुरी। आंसर की बात कर लेते हैं, सही आंसर है सी यानी कि बुंदेलखंड के राजा थे महाराजा छत्रसाल। चलिए इनके बारे में कुछ जानकारी दे रहे हैं। तो 1531 में रुद्र प्रताप बुंदेला ने बुंदेला वंश की स्थापना की और राजधानी कहाँ बनाया, तो ओरछा जो कि टीकमगढ़ है, टीकमगढ़ में जो है ओरछा स्थित है, यहाँ पर अपनी राजधानी बनाया था किसने, रुद्र प्रताप बुंदेला ने 1531 में। अब छत्रसाल की बात कर लेते हैं तो छत्रसाल बुंदेला ने 1675 में पन्ना को राजधानी बनाया। छत्रसाल को 1707 में मुगलों ने राजा की उपाधि भी दी थी। तो ठीक है, तो बुंदेलखंड से संबंधित है किसका, राजा छत्रसाल का संबंध। 1707 में जो है मुगलों ने राजा की उपाधि दी थी, तो याद रखिएगा ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 10 की ओर चलते हैं। देखिए एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन ए है sir William Jones, option B है मैडम भीकाजी कामा, ऑप्शन सी है मैक्स मूलर, या फिर ऑप्शन नंबर डी है जेम्स प्रिंसेप। चलिए आंसर देखते हैं। सही आंसर है ए यानी कि सर विलियम जोन्स जो हैं वो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक हुआ करते थे। अब पूरी जानकारी आपको देते हैं कि इस, इस जो सोसाइटी इसकी स्थापना क्यों की गई थी, क्या ध्येय था इसके पीछे विलियम जोन्स का। देखिए तो सत्रह सौ चौरासी में हेस्टिंग्स के सहयोगी सर विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की ताकि एशिया के सामाजिक तथा प्राकृतिक इतिहास, पुरातत्व संबंधी कला विज्ञान एवं साहित्य का अध्ययन किया जा सके, ठीक है। तो मेन इसका उद्देश्य क्या था, तो भारत के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करना था, भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करना था, ठीक है।
सत्रह सौ इक्यानवे में बनारस के ब्रिटिश रेजिडेंट जोनाथन डंकन के प्रश्नों के प्रयासों के फलस्वरूप बनारस में प्रथम संस्कृत कॉलेज खोला गया। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि बनारस में जो प्रथम संस्कृत कॉलेज था उसके खुलवाने में जो है सबसे ज़्यादा योगदान किसका रहा? तो याद रखिएगा जोनाथन डंकन ने जो है बनारस में प्रथम संस्कृत कॉलेज खुलवाने में अपना योगदान दिया था, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न थे। ये प्रश्न आपको कैसे लगे? अगर आपको प्रश्न पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए डेली किसी ना किसी यूनिट का वीडियो लेकर के आते हैं। कल यूनिट 9 लेकर के आए थे, आज आपके लिए यूनिट 2 लेकर के आए हैं, यूनिट 4, यूनिट 5, यूनिट 8, यूनिट 10 सारी वीडियो हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। और यूनिट 8 की वीडियो रोज सुबह साढ़े सात बजे आपको 360 डिग्री करंट अफेयर के नाम से देखने को मिलती है, जहां पर हम चित्रों और एनिमेशंस के माध्यम से करंट अफेयर को आपको पढ़ाते हैं, जिसमें समसामयिक घटना संग्रह, एमपी करंट अफेयर, स्पोर्ट्स आदि सभी प्रश्न वहाँ पर देखने को मिलते हैं, जो कि आपकी यूनिट 8 की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। तो वो वीडियो देखना आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। क्यों? क्योंकि उसको देखते रहेंगे आप तो आपका यूनिट 8 अभी से ही क्लियर होता चलेगा। बिल्कुल डीपली जानकारी आपको दी जाती है और चित्र भी दिखाए जाते हैं, तो सारी चीज़ें आपके दिमाग में बैठती चलेंगी। आज भी हमने वो वीडियो अपलोड की है, चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ पर आपको 360 डिग्री करंट अफेयर के नाम से आज की वीडियो देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो जरूर देखिएगा और अपने विचार भी दीजिएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लग रही है। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। प्रैक्टिस करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए।